गाईज यह है एक डिजिटल टाइमर इस पे आप वीकली प्रोग्राम कर सकते हैं इस इलेक्रोनिक टाइमर का यूस, प्रोडक्शन एक्विपमेंट्स, स्ट्रीट लैंप्स, लाइट बॉक्स, नियॉन लाइट्स, वेरहाउस वेंटिलेशन, आटोमेटिक प्रीहिटिंग, अग्रिकल्चरल कल्टिवेशन, रेडियो टेलिविजन और बहुत जगों पर हो सक ब्लैक्टी एलेक्रोडे कमपनी इस प्रोडक्ट को सप्लाइ करती है, तो आज हम प्रोग्रामिंग कनेक्शन्स वर्किंग, सब देखेंगे इस वीडियो में, तो चलिए गाइज, लेट्स स्टार्ट इस दिए बोक्स, और बोक्स में ये है एलेक्रोनिक टाइमर, और साथ में है एक काफी अच्छा यूजर मैनूल, as you can see, काफी छोटा सा पैनल माउंटेट टाइमर है ये, बोडी माटेरियल है, ABS प्लास्टिक, प्रीमियम फील होता है, और ये है चार कॉंटेक्ट्स, यहां तीन होल्स मिल जाते हैं, वाल पर फिक्स करने के लिए, LCD डिस्प्ले है यहां, यह रबर बटन्स है, यहां एक आउट LED इंडिकेटर है, और एक छोटा सा रिसेट बटन है, स्पेसिफिकेशन्स देख लेते है 220V 50Hz power supply से लगता है, वोल्टेज रेंज है 176V to 250V, 25A की रेजिस्टिव लोड कैपेसिटी है इसके और इंडिक्टिव लोड कैपेसिटी है 20A की, 1 मिनेट से 160 आवर्स की टाइमर रेंज है इसकी, इसमें 30 ON-OFF टाइमर सेट कर सकते हैं, 130 ग्राम्स वेट है इसका, रिकमेंड अपरेटिंग टेंपरेचर है, नेगेटिव 25 डिगरी से पॉजिटिव 60 डिगरी से बीच, इन बिल्ड लीथियम आयन बैटरी होती है, इसमें जो 5 सालों तक चल जाती है, ये थे इसकी स्पेसिफिकेशन, अब प्रोग्रामिंग कैसे करनी है, वो देख लेते हैं, सबसे प करना है, hours, दोपेर के 12 बचकर, minute करते हैं, 20, ये red manual बटन प्रेस करने पर screen lock हो जाती है, और यहां ये symbol आ जाता है, तो आप कोई भी बटन प्रेस करोगे तो device respond नहीं करेगी, लॉक हटाने के लिए manual बटन को वापस प्रेस करके रखें, इसमें total 3 modes है, एक permanent off, जहां ये device जहां output continuous on रहेगा, तो हमें auto वाला mode चाहिए, प्रोग्राम करने के लिए P को प्रेस करना है, एक बार, ऐसा आएगा screen पर, 1 on, 1 off, 2 on, 2 off, 3 on, 3 off, up to 30 on, 30 off, तो इसमें 30 timers आप सेव कर सकते हैं, अब 1 on में मैं settings करता हूँ, पहले day, इसमें कुछ preset days भी होते हैं, जैसे weekends, weekdays, alternate days and then individual days, तो मैं individual days में Tuesday select करता हूँ, अब hours set करना है, मैंने किया 12 hours और minutes किये, मैंने 30, यह हो गया on timer, अब off timer के लिए P button एक बार प्रेस करना है, फिर day, Tuesday, hours 12, minutes 32, याने यहां 2 minute का timer set किया है हमने, similarly आप 2 में, 3 में, 4 में आपके application के according timing set कर सकते हैं, back जाने के लिए घड़ी वाला button प्रेस करें, कुछ देर बाद यह screen auto lock हो जाएगी, अगर आपको timing change करना हो, तो आप same process करें, जैसे P प्रेस करके, जो timing चाहे वो change कर लें, जैसे मैं करता हूँ 12, 35 on के लिए, और off के लिए 12, 37, back, अब connections कर लेते हैं, simple है connections, power supply connect करना है यहाँ यह load है, इसे direct इन दोनों terminals में connect कर लेना है, सब connections हो गए, अब 12, 35 का wait करें, यह देखे, exact time पर load on हो गया है, और 12, 37 पर load off हो गया है, तीनों modes भी आपको दिखा देता हूँ, unlock किया, यह देखे, permanent on, यह permanent off, और यह auto, कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है, इसमें 1 second, 2 second का error देखने को मिल सकता है, after a long usage, तो medical equipments के लिए, इस timer का use बिल्कुल भी ना करे, error की वज़े से heavy equipments जैसे heater, refrigerators, damage हो सकते हैं, तो sufficient margin रख कर ही timer set करे, और इस timer को moisture, corrosion और high metal content gas environments में operate ना करे, तो that's it guys, अगर आप इस electronic timer में interested हैं, तो black tea electronic company से आप contact कर सकते हैं, details सारी description में दी हुई है, personal inquiry के लिए आप हमारे instagram page पर भी हमें DM कर सकते हैं, उसकी भी link हमने description में provide की है, ऐसी information से भरे videos अगर आप future में भी चाते हैं, तो channel को subscribe करें और वीडियो को like करें, आपके सवाल, doubts या सुझाओं हमें comments करें, हम पूरी कोशिश करेंगे reply करने की, तो guys मिलते हैं अगली video में, तब तक take care and जहिंद, झाल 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 झालबा करेंगे झालबाए लग्राइद करेंगे और फे झाल ए Speak